दोस्तो आज हम तुल्सी के पत्ते का कुछ ऐसे रहस बताने माले हैं, जिसे जानकर आप हैरान राज जाएंगे, और दोस्तो बदल सकता है आपका भाग, तुल्सी के एगारे पत्ते बदल देंगे आपका पल भर में भाग, और दोस्तो आपका मनो कामना जल्द ही पुरा हिंदु धर्म को मानने बाले लोगों के घर में तुलसी का पोधा जरूर होता है हिंदु धर्म में तुलसी के पोधे की परती दिन पूजा अर्चना की जाती है जोतिस सास्तर में तुलसी से जुरे कुछ ऐसे आसान प्रियोग के बारे में बताया गया है जिसे जानने के आपका हर मनोकामना पूरा होगा तो दोस्तों चलिए जानते हैं वो बिधिक क्या है हिंदू धर्म में तुलसी के पौधे को बेहद पवित्र मानते हैं धार्मिक मन्यता है कि तुलसी के पौधे में माता लचमी वास करती है जिस घर में तुलसी का पौधा लगा होता है वहां वस्तु दोस नहीं होता है साथ ही घर में सुख सम्मिर्धी आती है वस्तु सास्तर का मानना है कि इस पोधे को लगाने से घर का और आसपास का वाता वरन सुध और सकारातमक होता है दोस्तु अगर आपके दिल में कोई भी इक्षा है और दोस्तो वा जल्दी पूरा नहीं होता है तो आपको एक काम जरूर करना चाहिए दोस्तो आपको तुलसी के एगारा पत्ते रभी बार या एकादसी के दिन तोड़ ले इन पत्तो को अच्छी तरह से धो कर सुखा ले इसके बाद हनुमान जी पर चड़ाए जाने बाले नारंगी सिंदुर में तेल मिलाकर तुलसी के पत्तो पर राम नाम लिखे और इन पत्तो की माला बनाकर बजरंग बली को अर्पित करे और उन्हें अपनी मनो कामना बताए मन्यता के अनुसार ऐसा करने से आपकी मनो कामना जल्द ही पूरी होगी अगर दोस्तो आपके घर में और सांती का वाता वरन है तो तुलसी के चार पाँच पत्ते लेकर इन्हें धोकर साफ कर ले इसके बाद पीतल के लोटे या कोई भी पात्र ले और उसमें साफ जल लेकर तुलसी के पत्ते डाल कर रख दे परती दिन नहाने के बाद घर के दरबाजे पर इन जल का छिरकाव करे ऐसा करने से घर में नकारातमत्ता दूर होती है और धर में सुक समिर्दी और सांती आती है दोस्तो अगर आपके बने बनाए काम बिगर जाते हैं और भाग आपका साथ नहीं दे रहा है तो इसके लिए आपको एक काम जरूर करना चाहिए एक आटे का दिपक बना कर उसमें एक चुटकी हल्दी डाल कर स्टाम को तुलसी के सामने ज्वलित करे इस दिपक को तुलसी की जरो में उत्तर दिशा में रखने से भाग साथ देने लगता है और दोस्तो बिगरे काम बनना सुरू हो जाता है तो दोस्तो यह जानकारी आपको कैसा लगा कुमेंट में जरूर बताना और दोस्तो हमेशा रहस बरी जानकारी के लिए आम मेरे चैनल को सस्क्राइब जरूर करना